दे थ्रेड जीवन को बदल देने वाली कहानी Discover the Life Changing Story एक शहर में रिया नाम की लड़की रहती थी रिया एक कवी और लेखिका थी एक दिन उसने थ्रेड नाम की एक नई मोबाईल एप्लिकेशन के बारे में सुना उसे ऐसा लगा कि ये एक ऐसा प्लेटफॉर्म हो सकता है जहां वो अपनी कविताएं और लेखों को दुनिया के साथ शेयर कर सकती है उसने थ्रेड एप को डाउनलोड किया और अपना अकाउंट बना लिया रिया ने थ्रेड एप में अपने जैसे कवियों के ग्रूप को ढूंडा यहां उसे दूसरे लेखों कविताओं और कला प्रेमियों से जुड़ने का मौका मिला रिया को दूसरे लेखों और उनकी अलग-अलग कहानियों से प्रेरना मिलने लगी रिया भी अपने खुद के शब्दों और कहानियों को भी दूसरे कवियों और लेखकों के साथ शेयर करने लगी उसकी कविताएं लेख और विचार उसके ग्रूप में फेमस होने लगे रिया को एक नया आत्म विश्वास मिला और अपने टैलेंट को और भी बढ़ाने का होसला मिल गया उसकी कहानिया और कविताओं को लोग पसंद करने लगे और उसकी रचनाए वाइरल होने लगी थ्रेड ने रिया को एक नए साथी और मैंटर आरियन से मिलवाया आरियन एक प्रसिद लेखक था और उसका सहयोग रिया के लिए अनमोल था वो रिया के लेखों का फीदबैक देता था और रिया को नए रचनाए लिखने के लिए प्रेरित करता था जब रिया ने thread के बारे में एक online writers conference के बारे में जाना तो उसने अपना form online भर कर जमा कर दिया ये मिला उन लेखकों, कविताओं और छोटे-छोटे कलाकारों का एक समानता और भायचारे भरा संबंध स्थापित करने का मौका था रिया ने अपने बूथ पर अपने लेखों और कविताओं का प्रदर्शन किया और लोगों से बातचीत की उसके शब्द और कहानियों का प्रभाव सभी पर इतना गहरा पढ़ा कि लोगों की उसके पास भी रिकठा हो गई रिया ने उन्हें अपनी बहुत से कवितायन सुनाई और लोगों ने उसे खूब पसंद किया इस तरह थ्रेड ने रिया के जीवन को एक नया मोर दिया इसने एक साथ दुनिया भर के कलाकारों को एक साथ जोड़ा और उनकी कहानियों को एक बड़े परदे तक पहुँचाया रिया का जीवन थ्रेड पर सफर करके नई उचायों तक पहुँच गया और उसने अपने शब्द और कहानियों की दुनिया में एक नई पहचान बनाई दोस्तों अगर आपको ये कहानी अच्छी लगी हो तो लाइक जरूर करी और अगर आपको मोटिवेशनल वीडियो स्टोरीज वीडियो देखना पसंद है तो आप स्टोरी केड चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकेन को प्रास कर ले ताकि लेटिस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए थांक्यू फो वाचिंग